हेल्लो केमचो अत्यार हुँ मारा गामनी अंदर आवेलो छू अने मारा घर ना टेरेसो पुरुभो छू मारी पाँच एक घर बनी रहूँछे अने तेज सिवाय पन विजा बेत्रन घर अहिया बनी रहाँचे मैं वीडियो एकला माड़ा बनाया हुँछे के अहीं यहां आ घर बनावती वखत है घर नी अंदर काम करना रहा पोताना जिवन नी शरुवात कहीं दित्या करया से यहनों एक नानो वीडियो से अने जे द्रश्चे में जोई हुँँ ए द्रश्चे तुमने बतावुँछे हुँज गमी जे सतमने है हाडमारी भरेली जिनकी इकवने के वाए जोई शोगोज होना चता है आनन्दी सवार ना पौरनी अंदर जा बनावानी सवारे उडतानी साथ है जो परवारी लेवू पड़े कैमके आखादी वस्त मजूरी करवानी हुए तो सवारे उठवानू डुटला बनावाना शाक बंतु जोई नेम भागा चलो हुँज जम्मा भेसी जूँँ रूटला बनता जोईने, खास करेने मकाईना, यहां मैसागर जिल्लों, अथवा पंचमाल जिल्लों, त्यां आगल मकाईना रूटला नू चलन वधारे छे, अमें पन मकाईनों रूटलों खाईनेज मूटा सया छे, बहुत स्वादीश्ट छे, हमने तो पसंचे छे, जरा मज पर्याद नहीं, आपने घणी वखत है, इस्ति वादा मकाद में डहसी मूटलों बहुच फर्यादों करता ऊड़ीये छे, खे मने आ नती मलतू, पेलू नती मलतू, जिन की जिववाने ये घरीच से, जो पर्यादों दो द्रेया करे, जे छे, जे मलियो जे, एनि इंदर प्रेद ना कड़ता कड़ता वो तन्यों जिवन पसार देजाये ज़ें अंग्यान एम आपड़ू खुब शांती राकीने जिवन जिवन जिवो ब्रद दुख लागें पनों जिवन जिवी जिवनिये में कि नाची या विचो के उपाए या विच्टाइब आपर है अंग्यान जिवनिया नीची अन्या पॉज़ है मेदान जा आन्ने मेदान बड़ा भागनी अंदर फूज़ें जिवन इश्वरबार कीवीन जहाए जिवन गाया सुबह का वक्त है एक तरफ चाय बनती है और दूसरी तरफ इटों से बनने चुले पर मिट्टी के बरतन में बक्के की रूटी यहाँ एक ही फैमिली के सदस्य है लेकिन एक से ज़्यादा चुले जल रहे हैं मुझे आश्यरे लगा मैंने पूशा कि भी ऐसा क्यों वो उन्होंने बताया जल्दी से काम खतम हो जाएगा क्योंकि कुछी देर के बाद काम शुरू हो जाएगा फिर उटी बनाएगा कौन, सबजी काटेगा कौन, सबजी बनाएगा कौन और चाय बनाएगा कौन ये बच्चे के लिए भुट्टा ही सुबह का नास्ता है कुछ बच्चा खाएगा कुछ उसकी माँ खाएगी मक्के की रूटी हाथ से कैसे बनती है ये अगर देखना चालते हो तो यहीं देख लो एक तरफ मक्के की रूटी दूसरी तरफ सबजी बनती है तिसरी और बाजू में चावी बनती है सभी ने अपने अपने हिस्से का काम बांट दिया है ऐसा तरने से कोई एक पे सारे काम का बोज नहीं आता है और सब अपना काम अची तरह कर सकते हैं रूटी बनाने की स्किल इतनी अच्छी है कि हाथ से रूटी बनती है फिर भी रूटी हाथ से तूटी नहीं है फूद बनाओ तो पता चलेगा कि ये काम इतना आसान नहीं है जितना हम मानते हैं और जितना हम समझते हैं कि ये बहन जी की प्लास्टिक की बॉडल में परा हुआ तेल गाड़ा है इसलिए उसको पिगलाने के लिए उसे गरम करना पड़ता है और तब जाके वो थोड़ा लिक्वीड फोम में आता है ये सबजी की सुगंद इतनी अच्छी थी के मूँ में पानी आ जाए मैं यहाँ खड़ा था इसलिए मैं ये बूलता हूँ खाना तो बन गया उसको समाल के रद्बी दिया अब काम का वक्त शुरूद पुरूश हो या औरत सब ये काम में लग गये हैं उनके बच्चे भी हैं जो मिट्टी के धेर पे खिलते हैं या कंकर के धेर पे खिलते हैं लेकिन एक तरफ बच्चा अपना काम करते हैं और उनके माबाब दूसरा अगर माबाब काम नहीं करेंगे या बच्चे को खिलाएगा कुन? क्या होगा ये बच्चों का वहिश है? कब बड़े होंगे? कब बढ़ेंगे? कैसे बढ़ेंगे? बढ़ेंगे या नहीं? कोई पता नहीं है इसकी आँख का तेज देखो ये हमारे ही बच्चों की तरह है हमारे बच्चे स्कुल में जाते हैं और ये मिट्टी में खिलते हैं जीवन की सच्चाई कहो मजबूरी कहो जो भी कहो यही है काम का वक्त खतम उपेर का वक्त है आने का समय हो गया है जो फैबिली अलग अलग खाना बनाते थे वो सब इकटे हो गए हैं साथ मिलके खाना खाते हैं भूख भी तो लगी होगी चार पांच घंटे तक काम करो भूख ना लगे ज़से कैसे हो सकता हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्स्रेब जरूर करगा मुझे जरूर कि उरूर कि उरूर भी तक करता हैं